हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Alpha Monitor यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खुजली एवं स्किन एलर्जी से छुटकारा पाने का घरेलू उपाय। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। गर्मी का मौसम शुरू होते ही कई बीमारियां होने लगती है। उसी में से एक बीमारी है त्वचा पर एलर्जी होना या फिर खुजली आना। गर्मी के मौसम में धूप की वजह से ज़्यादातर लोगों में त्वचा में एलर्जी, घमौरी, रेड रैशेस, लाल रंग के छोटे छोटे दाने, त्वचा में खुजली, सनबर्न जैसी समस्याएं देखने को मिलती है। ऐसे में जिन लोगों को त्वचा संबंधी परेशानियां होती है उनको अपनी त्वचा की देखभाल ठीक ढंग से करनी चाहिए। गर्मी में होने वाली त्वचा संबंधी एलर्जी से बचने के लिए केमिकल वाली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि इसके लिए कुछ घरेलू नुस्खों को अपनाकर त्वचा की एलर्जी से आप छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं उपायों के बारे में। नंबर एक है नीम का पेस्ट। त्वचा में एलर्जी की शिकायत होने पर नीम का पेस्ट काफ़ी लाभदायक साबित होता है, क्योंकि नीम में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, इसीलिए इसका पेस्ट लगाने से त्वचा की एलर्जी की शिकायत से काफ़ी हद तक छुटकारा पाया जा सकता है। इसके लिए नीम के पत्तों का कुछ देर पहले पानी में भिगोकर रख दें, फिर इसका पेस्ट बनाकर त्वचा पर लगाएं। नंबर दो है नारियल तेल और कपूर। नारियल का तेल और कपूर त्वचा के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। इसके लिए रोज़ाना नारियल के तेल में थोड़ा सा कपूर मिलाकर त्वचा पर लगाना चाहिए। नंबर तीन है बर्फ़ का करना चाहिए इस्तेमाल। त्वचा पर किसी भी तरह की शिकायत होने पर, एलर्जी होने पर, खुजली होने पर आप बर्फ़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए जिस जगह पर आपको त्वचा में कोई एलर्जी हुई है उस जगह पर बर्फ़ के टुकड़े से आप मालिश करें। नंबर चार है फिटकरी और नारियल तेल। त्वचा की एलर्जी की शिकायत होने पर जिस जगह पर एलर्जी है उस जगह पर फिटकरी में नारियल का तेल या फिर सरसों का तेल मिलाकर लगाएं। इससे एलर्जी से काफ़ी हद तक छुटकारा मिल जाएगा। नंबर पाँच है पानी भरपूर मात्रा में पिएं। त्वचा में एलर्जी की शिकायत होने पर पानी भरपूर मात्रा में पीना चाहिए, क्योंकि पानी पीने से शरीर हाइड्रेट होता है। इसके लिए गर्मी के मौसम में 10 से 12 गिलास पानी है वो पीना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आप एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। त्वचा में एलर्जी होने पर एलोवेरा जेल काफ़ी लाभदायक माना जाता है, क्योंकि एलोवेरा में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं जो त्वचा त्वचा पर होने वाले संक्रमण से आपको बचाते हैं। इतना ही नहीं, इसके अलावा आप खीरे के पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। त्वचा में एलर्जी की शिकायत होने पर खीरे का पेस्ट बहुत ही लाभदायक साबित होता है, क्योंकि खीरे में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं।
इसीलिए खीरे का पेस्ट प्रभावित जगह पर लगाने से काफ़ी आराम मिलता है। इसके अलावा आप त्वचा पर एलर्जी होने पर एक चम्मच शहद और उसमें ऑलिव ऑयल मिला लें, क्योंकि शहद में एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं जो त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माने जाते हैं। आप इन दोनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, आप दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। त्वचा पर दही का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि दही लगाने से त्वचा को ठंडक मिलती है, इसीलिए इसके इस्तेमाल से सनबर्न की शिकायत दूर होती है। तो दोस्तों, ये था आज का मेरा वीडियो। यदि आपको यह जानकारी काम के वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी दबा लें ताकि आपको मेरे द्वारा आने वाले नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें।